हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, ये READ_AND_REVISE_SERIES का पहला वीडियो है और ज्योग्राफी का सेट नंबर 8 है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये ज्योग्राफी का सेट 8 कैसे हुआ, जबकि सीरीज़ तो अभी स्टार्ट हुआ है। तो ये पहले भी प्रैक्टिस सेट आता था, बस जस्ट उसे एक नए सिरे से हम लोग शुरू करेंगे और ये कंटिन्यू रहेगा। वीकली वीक में जो भी जितने भी हर सब्जेक्ट के आएंगे प्लेलिस्ट में रहेंगे आपके अलग-अलग, उसको आप देख सकते हैं। सेट नंबर 8 है ये। इससे पहले ज्योग्राफी के प्लेलिस्ट में 7 पड़े हुए हैं। आपको क्या करना है, एक लगातार बैठ के उसको देख के नोट्स बनाना है और प्रैक्टिस करना है, ठीक है। चैप्टर का नाम मैंने TELEGRAM पे पहले ही रिले कर दिया था। Uh, for your kind information I would like to share the India basics, ये चैप्टर का नाम था। भारत के बारे में जो बेसिक्स चीज़ें होती हैं जो हर इंडियन को जाननी चाहिए, वैसे भी उसके बारे में ये क्वेश्चन है। इसकी पीडीएफ के लिए आप TELEGRAM ज्वाइन करिए और TELEGRAM का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इंस्टाग्राम पे कोई क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ONEDAY EXAM POINT को SUBSCRIBE करें, वीडियोज़ सबसे पहले उस पर ही आती हैं। अब पहला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, area wise India ranks dash in the world. क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान क्या है? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत लोगों को पता भी होगा, जिनको पता होगा लाइव कमेंट करिएगा वीडियो को लाइक करते हुए, ठीक है। तो इंडिया जो है सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है, तो सातवां जो है राइट आंसर होगा एक का एक। लेकिन इससे जो बड़े कंट्री कौन-कौन है ये देख लीजिए। तो एक नंबर पे है पूरी दुनिया में रसिया, एरिया वाइज दुनिया का सबसे बड़ा कंट्री है। फिर आता है कनाडा, ठीक है। फिर आता है तीसरे नंबर पे यूएसए, कौन आता है? यूएसए। चौथे नंबर पे आता है चाइना, पांचवें पे ब्राज़ील और छठे पे ऑस्ट्रेलिया और सातवें पे है इंडिया। अब ये तो आपको पता होगा। इसके साथ साथ हम लोग जीएस के पूरे फैक्ट्स भी रिवाइज करते चलेंगे ताकि टोटल ओवरऑल आपका रिवीजन हो, जो चैप्टर आपने पढ़ा है ये। इसीलिए मैंने इस सीरीज़ का नाम READ_AND_REVISE_SERIES रखा है। धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएगा। तो इंडिया जो है पूरे वर्ल्ड का 2.7% जगह या एरिया कैप्चर करता है लैंड का, लेकिन यहाँ पे पॉपुलेशन रहती है 17.5% पूरे वर्ल्ड का। ये दोनों डेटा याद रखिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ज़रूरी है आपके पढ़ाई के लिए। अगला एक फैक्ट बताता हूँ, मैं सिर्फ फैक्ट रिवीजन करूँगा। आपके पास इंडिया में लगभग 6,40,932 विलेज हैं, सिर्फ 6,40,000 याद रखिए। कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया गया है, हर एग्जाम में ये ज़रूरी है, भारत में लगभग कितने गांव हैं, तो 6 लाख भी ऑप्शन में हो तो आप उसे मार देंगे, ठीक है। 650 से ऊपर होगा तो वो 7 हो जाएगा, 7 के करीब में आएगा, लेकिन अभी 6,40,000 हैं, ठीक है। अब आते हैं नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट, मैप के साथ हम लोग दिखा देते हैं आपको। ये है मैप, तो ये हो गया नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट, इसकी लंबाई कितनी है।
तो इसकी लंबाई है 3214 किलोमीटर नॉर्थ से साउथ और 2933 किलोमीटर ईस्ट से वेस्ट। ये हो गया, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर जरूर करिएगा। दूसरा क्वेश्चन है, through how many Indian states does the Tropic of Cancer passes. कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो मैं इसका एक ज़बरदस्त ट्रिक देने वाला हूं आपको, आप हिंदी से पढ़ने वाले हों या इंग्लिश से, आपको ये काम आएगा, ठीक है। इसका ट्रिक है, जितने भी स्टेट है ना सबका एक लिंक है, आपको मैं मैप पे भी दिखाऊंगा, पहले आप उस ट्रिक को नोट कर लें। इसको लिखना है छ गु राम, छगू राम। तो छ से हो गया छत्तीसगढ़, गु से गुजरात, आर से रा से राम राजस्थान, म से मध्य प्रदेश, ठीक है, छगू राम हो गया। अगला याद करना है आपको बंझा और मित्र, ठीक है। तो छगू राम बंझा मित्र, ब से बंगाल, झा से झारखंड, मी से मिजोरम, त्रि से त्रिपुरा। तो छगू राम बंझा मित्र हैं। अब जितने स्टेट हैं आपको पता चल गया होगा। तो टोटल कितने हैं? 8 स्टेट से होके गुजरता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो है इम्पोर्टेंट चीज़ जो आपके एग्ज़ाम में पॉइंट ऑफ वाइज पूछा जाएगा, एक और फैक्ट के रूप में मैं बता देता हूँ, इंडिया का जो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूडनल एक्सपेंशन है ये पूछा गया है कई दफ़ा। तो ये कितना है? अगर नॉर्थ लैटिट्यूड की बात करें तो 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट और 68 डिग्री 7 मिनट से 97.25 डिग्री ईस्ट तक है। तो ईस्ट में 68.7 से 97.25, 68.7 से 97.25 ये ईस्ट में होगा। लेकिन अगर नॉर्थ में पूछा जाए तो 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट, ये किसी भी एनसीईआरटी बुक में आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये कितने राज्यों से होकर गुजरता है? तो 8 राज्यों से। इसका राइट आंसर क्या होगा? 8 होगा। पीडीएफ लेके प्रैक्टिस जरूर करिएगा। The Indian standard time meridian does not pass through, तो इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन टाइम जो है ये किस राज्यों से नहीं गुजरती है? सवाल पे ध्यान देना है क्योंकि गलती यहीं पे होती है। तो ये जो है कितने राज्यों से होकर गुजरती है बताइए स्टैंडर्ड टाइम? तो ये उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर से डायरेक्टली यहाँ से हम लोग टाइम टेकिंग करते हैं, लेकिन ये जनरली गुजरती है, ऑप्शन आपके सामने है, देख के बताइए, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश। तो किससे नहीं गुजरेगी? ये नहीं गुजरेगी महाराष्ट्र से। अब मैप मैं आपको दिखाता हूँ, फिर आपको क्लियरिटी होगी इसमें। ये है इसमें जो है ये आ गया आपका ऐसे की तरफ आता है, ठीक है। तो ये उड़ीसा से गुजरेगा, आंध्र प्रदेश से गुजरेगा, छत्तीसगढ़ से गुजरेगा और उत्तर प्रदेश से गुजरेगा, लेकिन इसमें महाराष्ट्र कहीं भी नहीं है। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा डाउट, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये थोड़ा क्वेश्चन हार्ड लग रहा होगा, लेकिन ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है। The southern most point of India, VVI question है। इंडिया का साउदर्न मोस्ट पॉइंट कहाँ है? Kanyakumari, Indira point, point Calimere और रामेश्वरम। तो बताइए इसको। इस क्वेश्चन पे जाने से पहले ऊपर वाले क्वेश्चन में ही देख लेते हैं। भारत का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो 82.5 डिग्री को फॉलो करता है, साढ़े बिरासी डिग्री को फॉलो करता है, बिरासी डिग्री 30 मिनट। ये स्टैंडर्ड टाइम से इतना ज़्यादा आगे है ईस्ट लॉन्गिट्यूड में, 82.30 ईस्ट लॉन्गिट्यूड पे भारत का स्टैंडर्ड टाइम मेंशन किया गया है, जिसका मतलब है इसको 4 से गुना करेंगे आप तो हमारा समय जो है ये कितने मिनट में है आगे है, तो ये साढ़े पाँच घंटे आगे हो जाता है, ठीक है, क्योंकि एक डिग्री में 4 मिनट होते हैं, ठीक है। तो 5 घंटे 30 मिनट ऑलवेज ये आगे रहता है हमारा भारत। चलिए ये चीज़ें हो गई। अब अगला क्वेश्चन देख ही लेते हैं। तो साउदर्न मोस्ट पॉइंट ये जो है इसमें दो तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। पहला होगा कि अगर साउदर्न मोस्ट लैंड पॉइंट पूछा जाए तब होगा कौन सा होगा बताइए, ये होगा इन, अ, कन्याकुमारी, लेकिन इसमें लैंड पॉइंट नहीं पूछा गया तो ये होगा इंदिरा पॉइंट। ये दोनों याद रखिएगा, दोनों कंफ्यूज करने के लिए पूछा गया है, ठीक है। रामेश्वरम जो है ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेस है, आपको पता होगा। अगला है, चलिए इसी के साथ देख लेते हैं कि ये है भारत, इसका साउदर्न, ईस्टर्न, नॉर्दर्न ये सब पार्ट कौन सा है, यहाँ से हम समझेंगे। इंदिरा कोल जो है ये नॉर्दर्न पार्ट है, ठीक है, इंदिरा कोल ये नॉर्दर्न है सियाचिन ग्लेशियर में। वेस्टर्न मोस्ट जो है, वेस्टर्न मोस्ट ये वाला, यहाँ का नाम है गुहार मोती या गुहार मोता, जो आप कहिए गुहार मोती ये गुजरात में है। और ईस्टर्न मोस्ट में कौन सा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा किबिथू, की बी थू, ये हो गया अरुणाचल प्रदेश में। ईस्टर्न मोस्ट गुजरात में हो गया गुहार मोती, लिख लीजिए Guhar Moti. Hand writing is not good here but आप लिख सकते हैं, नोट कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन आपका इजी हो जाएगा। Which of the following pair of state India indicates the eastern most and the western most. तो अब मैप तो आपके सामने था, ईस्टर्न वेस्ट कौन होगा, असम राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश राजस्थान, असम गुजरात, अरुणाचल प्रदेश गुजरात। तो मैप अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मैप सीरीज भी ज्योग्राफी में वीडियो पड़ी हुई है। तो आप देखिए यहाँ पे सबसे जो ईस्टर्न और वेस्टर्न की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे ये गुजरात की बाउंड्री जो है सबसे इधर आती है और इधर सबसे अरुणाचल प्रदेश की। तो Gujarat and Arunachal is the correct answer. तो करेक्ट आंसर क्या होगा, चार जो है वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Which of the following state does not form the border with Bangladesh? Bangladesh के साथ कौन सा स्टेट इसमें बाउंड्री नहीं बनाता है? मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर और मिजोरम। तो बताइए इसमें कौन सा राइट आंसर है? तो इसका राइट आंसर मणिपुर होगा। मतलब मैप में देखेंगे तब ये ज़्यादा समझ में आएगा। कैसे होगा समझ लीजिए। ये है बांग्लादेश, इस बांग्लादेश से मिजोरम भी ऑप्शन में है तो इसका भी थोड़ा सा पार्ट लगता है, और त्रिपुरा लगता है, वेस्ट बंगाल लगता है, मणिपुर नहीं लगता है क्योंकि इसके बीच में दो स्टेट आ जाते हैं, एक तो असम और त्रिपुरा। अगर आपको ये मैप पे बहुत अच्छी पकड़ करनी है तो डेली मैप प्रैक्टिस के लिए एक, एक, एक स्कूल एटलस खरीद लें, उस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। अदरवाइज TELEGRAM में ज्वाइन कर लें, मैंने उसमें इमेज भेजा है। और daily current affairs जरूर देखें क्योंकि उसमें मैं डेली मैप का रिवीजन कराता हूं। तो अगर डेली किसी भी चीज़ को प्रैक्टिस करेंगे तो दुनिया का कोई भी चीज़ नहीं है जो आपके लिए मुश्किल हो। तो daily current affairs सात बजे सुबह में ज़रूर देखें। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा तीन। क्वेश्चन नंबर आठ है, what is Radcliffe line? Radcliffe line क्या है, कहाँ है, किसके किसके बीच है? तो जब भारत आज़ाद हुआ तो इसकी लाइन को डिमार्केट किया गया था और इसके डिमार्केशन का काम दिया गया था सर डैनियल रेडक्लिफ को। तो ये है भारत और पाकिस्तान के बीच में। आठ नंबर का राइट आंसर है दो। आप समझ गए होंगे भारत आज़ाद होता है तो ये बना था। मैक मोहन लाइन, मैक मोहन लाइन किसके किसके बीच में है? तो इंडिया एंड चाइना के बीच में है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा तीन। अगला है दस number, which of the following separates India and Sri Lanka? Bharat और श्रीलंका को कौन सा स्टेट अलग करता है? Suez Canal, Palk Strait Bay, Gulf of Khambhat, Gulf of Kutch. Right answer बताइए। आइए फिर से मैप में मैं आपको दिखाऊंगा, थोड़ा स्थिर से देखिए। आप देखिए यहाँ पे पाक बे है, पाक बे है तो ये इसको सेपरेट करेगा। ठीक है, तो इसमें क्या होगा? पाक स्ट्रेट बे, यहाँ पे ये आपको दो नंबर राइट आंसर होगा। ग्यारह देखते हैं, which state of India has borders with three countries namely Nepal, Bhutan, China? तो इसका राइट आंसर बताइए। नेपाल से भी लगा है, भूटान से भी लगा है और चाइना से भी लगा है। अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, वेस्ट बंगाल या फिर सिक्किम। तो इट्स अ टिपिकल क्वेश्चन और इसका राइट आंसर होगा इसका राइट आंसर आप यहाँ देख सकते हैं मैप में क्या होगा। मैप में देखिए तो लॉन्ग टर्म तक याद रहेगा। इसी के साथ साथ वीडियो को लाइक भी करिए और दोस्तों के साथ शेयर भी करिए अपने व्हाट्सएप TELEGRAM ग्रुप में। ये होगा सिक्किम, नेपाल और भूटान और इधर China. Got it. Next question देखते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है, in which state the shortest Indian international boundary of India is found. मतलब भारत के किस राज्य में सबसे छोटी इंटरनेशनल बाउंड्री पाई जाती है? तो ये अफगानिस्तान है। आपको जान के हैरानी होगी, भारत की बाउंड्री अफगानिस्तान से भी लगती है एक सौ सैंतालीस किलोमीटर, एक सौ सैंतालीस मात्र इतना ही लगता है। लेकिन ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से लगता है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। एंड जो सबसे ज़्यादा बाउंड्री लगती है वो लगती है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर बांग्लादेश के साथ। आपने मैप में भी देखा होगा बांग्लादेश में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Name the place where in India Bay of Bengal and Arabian Sea, Indian Ocean तीनों मिलते हैं। ऐसा कौन सा जगह है जहाँ पे अरब सागर, बे ऑफ बंगाल और हिंद महासागर तीनों मिलते हैं? It's a very interesting question और ये बहुत ही खूबसूरत जगह भी है। और ये है जगह ऑप्शन कन्याकुमारी, इंदिरा पॉइंट और नेक्स्ट है नागरकोइल, रामेश्वरम। गेस करिए, गेस करिए, मैं देख रहा हूँ लाइव कितने लोगों का कमेंट आ रहा है, तो बताइए। राइट आंसर होगा, हम्म, हम्म, बहुत लोग गेस कर रहे हैं, तो ये है कन्याकुमारी, ठीक है, एक जो है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट देख लेते हैं, the Indian standard time is taken from which of the following city. तो ये इलाहाबाद के नैनी से लिया गया है, आपको पता भी होगा, तो चौदह का राइट आंसर होगा एक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following cities is closest to I S T. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको टिपिकल लगेगा और हार्ड भी लगेगा, क्योंकि इतने शहर को ध्यान से देखना थोड़ा मुश्किल है। तो आपको इसको सिर्फ याद कर लीजिए कि इसके सबसे पास में जो शहर है I S T Indian standard time के, वो कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा उज्जैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following Indian state lies north of the Tropic of Cancer. तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मतलब कर्क रेखा के उत्तर में कौन सा इसमें देश है या कौन सा राज्य है? तो कर्क रेखा जो है, आपको मैंने ट्रिक बताया था, छगू राम बंझा मित्र हैं, तो आप देख सकते हैं इसमें इसके उत्तर में पूछा जा रहा है, तो आप देख सकते हैं यहाँ मैं आपको ऑप्शन बता दे रहा हूँ, छत्तीसगढ़, गुजरात, राजस्थान, इसके उत्तर में मध्य प्रदेश, ये सब तो क्रॉस ही करता है, तो इसके ऊपर का जो भी स्टेट होगा वो राइट आंसर होगा।
तो मणिपुर जो है वो राइट आंसर होगा। ठीक है, मेघालय भी राइट आंसर होगा, लेकिन मेघालय सबसे ऊपर है। ध्यान से देखिए, ये मेघालय सबसे ऊपर है। ठीक है, मिजोरम नीचे हो गया, ओके, मिजोरम और मणिपुर थोड़ा सा ऊपर, लेकिन जो ये मेघालय है ये सबसे ऊपर है, तो Meghalaya is the right answer. Next question देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है 17 number, who among the following places will have the maximum daily length in the month of June. जून के महीने में सबसे बड़ा दिन, सबसे लंबा दिन ये किस शहर में होगा? चेन्नई, भोपाल, दिल्ली या हैदराबाद? तो इस क्वेश्चन को आप समझ लीजिए कैसे होगा। सूरज जो है जून के महीने में इस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा सनलाइट प्रोड्यूस करता है, सबसे ज़्यादा दिन तक रहता है, सबसे ज़्यादा देर तक रहता है। तो जो नॉर्थ इंडियन स्टेट होंगे उसमें रहता है। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? तो जो सबसे उत्तर वाला होगा वो होगा दिल्ली। दिल्ली में सबसे ज़्यादा दिल्ली, अ, लेंथ होगा। Which of the following state of India does not have a common border with Myanmar? Myanmar के साथ कॉमन बॉर्डर किसका नहीं है? तो आपने ऊपर देखा अरुणाचल प्रदेश का है, नागालैंड का भी है, असम का नहीं होगा क्योंकि असम इंटीरियर इलाके में है। मैप में हम लोग देख लेते हैं, ये रहे असम, आपको यहाँ दिख रहा होगा असम, और असम देखिए यहाँ म्यांमार से नहीं लगा है, नागालैंड लगा है, मणिपुर लगा है, मिजोरम लगा है, अरुणाचल प्रदेश लगा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है Durand line demarcated between the which of the following countries. तो डूमर-, डूरंड लाइन जो है ये इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में है था, लेकिन अभी ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है, लेकिन क्वेश्चन अभी भी यही पूछा जाता है। तो 19 का राइट आंसर होगा 1। Which one of the following states has the international boundary on its three side. तो ऊपर आपने देखा था सिक्किम जो है ये 3 इंटरनेशनल बाउंड्री से लग रहा था, लेकिन क्या ये आप जानते हैं सिक्किम के अलावा वेस्ट बंगाल भी लगता है, भूटान से भी लगता है और बांग्लादेश से पूरी तरीके से घिरा हुआ है। ठीक है, और थोड़ा सा हिस्सा नेपाल से भी लगता है। तो ये भी 3 देशों से लगता है, भूटान, नेपाल और, और बांग्लादेश से, तीनों वेस्ट बंगाल लगता है। उसी तरीके से सिक्किम भी था जो कि 3, चाइना, नेपाल और भूटान। तो ये आपको जानकारी रहनी चाहिए आपकी सहूलियत के लिए। आगे जितने भी क्वेश्चन आप इस टाइप करोगे आपको ये हो जाएगा। 20 क्वेश्चन का ये सेट था, खत्म हो गया। अब देखते हैं length of India from north to south. इसका मैंने शुरू में ही आंसर बताया था। देखते हैं कितने ऐसे ब्रेव बॉयज़ एंड गर्ल्स हैं जो कमेंट करते हैं। भारत की जो उत्तर से दक्षिण लंबाई है उसे आप जरूर कमेंट करें। साथ ही साथ कोई और क्वेरीज हो, कोई सजेशन हो तो ज़रूर बताएं हमें। Thank you so much for watching, thanks again.